Welcome to my channel real knowledge classes. आज हम लोग देखने वाले हैं CLASS-10th के बायोलॉजी का पहला अध्याय है जैव प्रक्रम यानी Life processes का PART-2 देखेंगे। पार्ट वन पहले ही अपलोड कर दिया गया है, अगर नहीं देखे हैं तो प्ले लिस्ट में जाकर देख लीजिए। इससे आगे हम जहाँ से देखे तो उससे आगे कंटिन्यू करेंगे यानी PART-2 में। तो देखते हैं उससे आगे। सबसे पहले देखेंगे पोषण क्या है, व्हाट इज Nutrition. सभी जीव जंतु के शरीर में जैविक क्रिया करने के लिए काफ़ी ऊर्जा की आवश्यकता होती है। कोई भी जीव जंतु है या पेड़ पौधा है, उसमें अगर वृद्धि हो रहा है तो उसे बाहरी ऊर्जा की आवश्यकता होती है। जो हम लोग भोजन खाते हैं उससे क्या होता है, ऊर्जा प्राप्त होता है। जो पेड़ पौधे होता है क्या करता है, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करते हैं और क्या करते हैं, अपना भोजन बनाते हैं। जो पोषण है वह क्या होता है, जैसे हम लोग भोजन ग्रहण करते हैं उसे क्या होता है, ऊर्जा प्राप्त होता है। तो पोषण क्या है, सभी जीव जंतु के शरीर में जैविक क्रिया करने के लिए काफ़ी ऊर्जा की आवश्यकता होती है और यह भोजन से प्राप्त होता है। भोजन ग्रहण करने तथा उससे प्राप्त ऊर्जा का शरीर के जैविक क्रिया में प्रयोग करना ही क्या कहलाता है, पोषण कहलाता है। जैविक क्रिया आप लोग जानते हैं क्या होता है, जैसे अंग को टूटे फूटे से रोकने के लिए, जैसे रक्त बह रहा है उसे रोकने के लिए, अगर हम कोई काम करता है उसे ऊर्जा देने के लिए, यहीं से आप क्या कहलाता है, जैविक क्रिया। और जैविक क्रिया करने के लिए हमें बहुत सी ऊर्जा की आवश्यकता होती है जो हम लोग भोजन के माध्यम से ग्रहण करते हैं। अब देखते हैं स्वपोषी। स्वपोषी वैसा होता है, वैसा जीव होता है जो अपना भोजन खुद ही बनाते हैं, यानी स्वयं तैयार करते हैं। क्या कहलाता है, स्वपोषी कहलाता है। वैसा जीव जो अपना भोजन स्वयं तैयार करते हैं स्वपोषी कहलाता है। आप उदाहरण से ले सकते हैं, जैसे हरा पौधे हो गया, यूग्लीना हो गया, ये सब क्या करते हैं, अपना भोजन खुद ही तैयार करते हैं। जैसे हरे पौधा में क्या होता है, क्लोरोफिल उपस्थित होता है, जिसके कारण वह सूर्य से प्रकाश को लेता है। यहाँ पे देख लीजिए पत्ती है इसका, पत्ती में छोटे छोटे छिद्र होते हैं जहाँ हरित लवक पाया जाता है। यहाँ आप देख सकते हैं फिगर में, यहाँ पे रंध्र होता है और यहाँ द्वार कोशिकाएं होता है। ये जो पत्ती होता है, जो पौधे में प्रकाश संश्लेषण क्रिया होता है, वो क्या होता है, वायुमंडल से, जो वायुमंडल है उससे कार्बन डाइऑक्साइड यानी CO2 और सूर्य के प्रकाश से सूर्य का प्रकाश और जो जल होता है, जड़, जड़ के माध्यम से जल एक जाइलक, जाइलम नामक कोशिका होता है, जाइलम नामक, वह क्या करता है, जल को पत्ती तक पहुंचाता है और वातावरण से कार्बन डाइऑक्साइड लेता है और सूर्य, सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में और क्लोरोफिल क्या करता है, यह अभिक्रिया करता है और बनाता है कार्बोहाइड्रेट यानी ग्लूकोज और ऑक्सीजन और जल।
जो यह कार्बोहाइड्रेट का निर्माण करता है प्रकाश संश्लेषण के द्वारा, जो प्रकाश संश्लेषण के द्वारा कार्बोहाइड्रेट, जल और ऑक्सीजन का निर्माण होता है, ये कार्बोहाइड्रेट उसी समय सीधा यूज में नहीं लाया जाता है। जो यह कार्बोहाइड्रेट है पौधा द्वारा संचित कर लिया जाता है मंड के रूप में। जैसे मानव में है तो मानव में होता है क्या, कार्बोहाइड्रेट होता है उसे ग्लाइकोजन के रूप में संचित कर लिया जाता है और जैसे जैसे आवश्यकता होती है मानव को वैसा वैसा ग्लाइकोजन का यूज किया जाता है। पेड़ पौधा में भी ऐसा ही होता है। कार्बो कार्बोहाइड्रेट का निर्माण तो होता है लेकिन पौधे के उसी समय पूरा कार्बोहाइड्रेट का आवश्यकता थोड़ी नहीं पड़ जाता है, धीरे धीरे पड़ता है। तो वो क्या करता है, कार्बोहाइड्रेट को मंड के रूप में संचित कर लेता है और आवश्यकता अनुसार उसका उपयोग करता है। तो स्वपोषी क्या है, वैसा जीव जो अपना भोजन स्वयं तैयार तैयार करते हैं यानी खुद ही बनाते हैं, स्वपोषी कहलाते हैं। जैसे हो गया हरे पौधे और इग्लूना, ये सब क्या है, स्वपोषी, अपना भोजन क्या करते हैं, खुद ही बनाते हैं। एक विषमपोषी है, वैसा जीव जो अपना भोजन के लिए दूसरे जीवों पर निर्भर रहता है, विषमपोषी कहलाता है। जैसे देख सकते हैं आप, अमरबेल हो गया, जीवाणु हो गया, कवक हो गया, ये सब क्या विषमपोषी है। ये सब खुद अपना भोजन खुद से नहीं बनाता है, किसी दूसरे जीव या पेड़ पौधे पर आश्रित होता है। अमरबेल आप लोग जानते ही होंगे, जिसे अमरलती आप लोग जानते हैं, यह है अमरलती, जो क्या है, दूसरे पौधे पर छाया हुआ है। देखिए इसके एक नीचे एक पौधा है जो पता नहीं चल रहा है, मतलब है पौधा, और पूरे में यह अमरलती है जो छाप दिया है। यह पौधा सूर्य से प्रकाश लेकर, वायुमंडल से कार्बन डाइऑक्साइड लेकर और जाइलम जो जल लाता है जड़ से, उसके उपस्थिति में कार्बोहाइड्रेट बनाता है और मंड के रूप में संचित करता है। लेकिन क्या करता है, जो अमरलती है उससे यह छीन लेता है और यह खुद ही यूज कर लेता है। जो विषम पोषी होते हैं उसे उपभोक्ता भी कहा जा सकता है, क्योंकि यह उपयोग करता है, बनाता कोई और है और खा यह जाता है। यह सब क्या है, विषम पोषी है। आप देख सकते हैं अमीबा में, अमीबा में भोजन का पाचन कैसे होता है, जैसे इसके बगल में कोई खाद्य कण आया, उसको यह क्या करता है, अंदर समेट लेता है अपने दोनों जो निकला रहता है इसके चारों कात उसके माध्यम से, और उसी में इसको क्या करता है, दाब देता है और अंदर पचाकर और इसे जो ऊर्जा प्राप्त होता है यानी कार्बोहाइड्रेट, उसको संचित कर लेता है अपने शरीर में, और जो अपशिष्ट पदार्थ होता है उसको क्या करता है, ये बाहर निकाल देता है। तो अमीबा भी क्या होता है, यह एक कोशिकीय जीव है और यह विषमपोषी होता है जो दूसरे कीटों पर आश्रित होता है। अब देखेंगे स्वपोषी पोषण तथा विषमपोषी पोषण में क्या अंतर होता है। हम लोग जो देखे हैं स्वपोषी, वो क्या होता है, वह भोजन स्वयं तैयार करते हैं, हम लोग देख चुके हैं। विषमपोषी क्या होता है? वह अपना भोजन स्वयं तैयार नहीं करते हैं, किसी दूसरे जीव पर आश्रित होते हैं। और क्या होता है, जिसमें सूर्य की प्रकाश संश्लेषण क्रिया होती है उसमें क्या होता है, क्लोरोफिल होता है, और क्लोरोफिल के कारण ही उसका जो पत्ता होता है पौधे का वो क्या होता है, हरे होता है, और इनमें प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है। और विषमपोषी में क्या होता है, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया नहीं होती है। तो क्या अंतर हो गया, उसमें स्वपोषी जो होता है जो अपना भोजन स्वयं तैयार करते हैं, विषमपोषी अपना भोजन स्वयं तैयार नहीं करते हैं, उसमें प्रकाश संश्लेषण क्रिया होती है और विषमपोषी में प्रकाश संश्लेषण क्रिया नहीं होती है। स्वपोषी में क्लोरोफिल की उपस्थिति के कारण उसका पत्ता हरे होता है और विषमपोषी में इसमें क्लोरोफिल नहीं पाया जाता, इसका पत्ता हरा नहीं होता है। अब देखेंगे प्रकाश संश्लेषण के लिए आवश्यक जो कच्ची सामग्री होता है वो कहाँ से प्राप्त करते हैं पौधे। प्रकाश संश्लेषण के लिए निम्नलिखित चार वस्तुओं का आवश्यकता होती है। अगर यह चार वस्तुएं उपलब्ध न हो तो प्रकाश संश्लेषण क्रिया नहीं होगी। जैसे जल, तो जल कैसे प्राप्त करते हैं पौधे? तो करते क्या है, जो पौधे होते हैं वह जल प्राप्त करने के लिए ज, जल जो होता है वह तो पौधे के एकदम नीचे स्थित होता है, यानी जड़ में स्थित होता है, धरती से ही तो जल जाता है। तो यह क्या करता है, जाइलम, जाइलम नामक जो जाइलम नामक कोशिका होता है वह जड़ से जल को लेकर पत्ती तक पहुंचाता है, और वहाँ क्या होता है, वायुमंडल से कार्बन डाइऑक्साइड लेता है और सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में क्या करता है और क्लोरोफिल की उपस्थिति में यह क्रिया करता है। ठीक है, सी ओ टू कहाँ से लाता है? पौधे इसे वायुमंडल से प्राप्त करते हैं। और पर्णहरित, पर्णहरित पौधे की कोशिकाओं में हरित लवण में उपस्थित होता है। आप लोग पत्ती में देखे थे कि कहाँ उपस्थित होता है हरित लवक। और जो सूर्य का प्रकाश होता है वो कहाँ से प्राप्त होता है? पौधे इसे सूर्य के प्रकाश से फोटोन ऊर्जा के रूप में प्राप्त करते हैं। तो हम लोग अभी क्या देखे हैं, अभी तक देखे हैं पोषण क्या है, सभी जीव जंतु के लिए जो पोषण करता है जैविक क्रिया करने के लिए उसे ऊर्जा की आवश्यकता होती है, और वह ऊर्जा हमें कहाँ से प्राप्त होता है, भोजन से प्राप्त होता है, और उसी वही ऊर्जा प्राप्त करना क्या कहलाता है, पोषण कहलाता है। फिर देखते हैं स्वपोषी, वो ऐसा जीव जो अपना भोजन स्वयं तैयार करते हैं स्वपोषी कहलाता है, यानी अपना भोजन क्या करता है, खुद ही बनाता है। जैसे हरे पौधे हो गए, इग्लोना हो गया, इग्लोना में भी क्लोरोफिल पाया जाता है और इसमें यह सूर्य से सूर्य के प्रकाश और कार्बन डाइऑक्साइड वातावरण से लेकर यह भी प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करता है। फिर देखे थे विषमपोषी, वैसा जीव जो अपना भोजन के लिए किसी दूसरे जीव या पेड़ पौधे पर आश्रित होते हैं, क्या कहलाते हैं, विषमपोषी कहलाते हैं। जैसे अमरबेल हो गया, जीवाणु हो गया, कवक हो गया। फिर हम लोग देखे थे स्वपोषी पोषण तथा विषमपोषी में अंतर क्या है। स्वपोषी जो होता है वे अपना भोजन स्वयं तैयार करते हैं, वे प्राय क्लोरोफिल की उपस्थिति के कारण हरे होते हैं। जो पत्ते में क्लोरोफिल होता है इसी कारण उसका पत्ता क्या होता है, हरा होता है, और उसमें क्या होता है, प्रकाश संश्लेषण क्रिया होती है तभी तो भोजन बनता है। और विषमपोषी में क्या होता है, वे अपना भोजन स्वयं तैयार नहीं करते हैं, किसी दूसरे जीव पर या पेड़ पौधे पर आश्रित होते हैं।
और इसमें क्या होता है, क्लोरोफिल की उपस्थिति नहीं होता है, इस कारण उसका पत्ता क्या होता है, हरा नहीं होता है और इसमें प्रकाश संश्लेषण की क्रिया नहीं होती, क्योंकि अपना भोजन बनाता ही नहीं है तो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया कैसे होगा। अब देखेंगे प्रकाश संश्लेषण के लिए आवश्यक कच्ची सामग्री पौधे कहाँ से प्राप्त करते हैं। तो हम लोग देख चुके थे प्रकाश संश्लेषण के लिए चार प्रमुख वस्तु की आवश्यकता होती है, वो कौन है, जल, कार्बन डाइऑक्साइड और पर्णहरित और सूर्य का प्रकाश। जल जो है पौधे इसे भूमि के से जड़ों द्वारा प्राप्त करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड पौधे इसे वायुमंडल से प्राप्त करते हैं, पर्णहरित, पर्णहरित पौधे की कोशिकाओं में हरित लवण उपस्थित होता है और सूर्य का जो प्रकाश होता है पौधे इसे सूर्य के प्रकाश से फोटोन ऊर्जा कणों के रूप में क्या करते हैं, प्राप्त करते हैं। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, इससे आगे वीडियो कंटिन्यू करेंगे। I hope कि वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में।